Hello, good morning students. Today we will study class 8 supplementary reader. It so happened, chapter 5, Princess September part 2. Part one में हमने देखा किस तरीके से प्रिंसेस एक राजा अपने बर्थडे पे अपनी बेटियों को पैरेट गिफ्ट देते हैं और जो Princess September जो सबसे छोटी राजकुमारी थी उसका जो पैरेट था वो मर जाता है। और उसके बाद एक पक्ष चिड़िया बहुत सुंदर सिंग गाना गाती है और उसके पास आ जाती है और उसकी जो सारी सिस्टर्स थी उसको सलाह देती है कि तुम इस बर्ड को केज में रख लो करके। तो आगे की स्टोरी में क्या होता है देखिए। इसमें हमने देखेंगे कि जो सितंबर थी वो बर्ड से बहुत प्यार करती थी, लेकिन वो उसको कुछ भी चांस लेना नहीं चाहती थी और वो वही काम करती जो उसकी सिस्टर्स उसको एडवाइस करते हैं एडवाइस करते हैं। The bird cannot overcome the loss of freedom. The the bird cannot overcome overcome the loss of freedom. और ये जो बर्ड थी अपनी फ्रीडम को, मतलब उसकी जो फ्रीडम चली गई उसको सह नहीं पा रही थी, है ना, उसको कैद में रख लिया था तो उसको सह नहीं कर पा रही थी। Princess September decided to put the bird's happiness above her own. और Princess September ने क्या किया इसमें, फिर बाद में उन्होंने अपनी खुशी से ज़्यादा बर्ड की खुशी को ध्यान में दिया। तो देखते हैं ये कहानी कैसे आगे बढ़ती है। It seemed to be Princess September that that her little bird had been away a long time. Some time might have, have happened to him. What with the hawks and with the snares, you never knew what trouble he might get into. Beside, he might forget, forget her, or he might take a fancy to somebody else. That, that would be dread, dreadful. She wished uh, we were safely back again. He were safely back again. अब प्रिंसेस पक्षी क्या थे, चिड़िया थी, सुबह जाती थी, कभी आ जाती थी, कभी नहीं आती थी। अब उसकी बहन ने जब उसको बता के गई तो उसके बाद उसको चिंता हो गई राजकुमारी को कि क्या सच में वो चिड़िया जो है वो चली गई, उसे कुछ हुआ तो नहीं है, वो इतनी देर हो गया अभी तक नहीं आई, उसे कुछ हुआ तो नहीं है, कहीं कोई बात चील उसने उसे पकड़ तो नहीं लिया, और या ऐसा भी हो सकता है कहीं वो मुझे भूल तो नहीं गई और उसे कोई प्यारा लगने लगा हो। तो ये सब सोच के वो बहुत परेशान हो रही थी। आ, काश वो ऐसा विश कर रही थी कि काश वो जल्दी वापस आ जाए। Suddenly September heard a tweet tweet just behind her ear and she saw a little bird sitting on her shoulder. He had came in so quietly and alighted so softly that she uh, she had not heard him.
अचानक से सितंबर को सुनाई देता है ट्वीट ट्वीट करके आवाज़ सुनाई देती है उसके कानों में दिखती है तो उसके कंधे पे चिड़िया आकर बैठी हुई थी। वो चिड़िया इतने धीरे से और इतने क्वाइटली सॉफ्टली तरीके से आके बैठी कि उसे पता ही नहीं चला। He wondered what on the earth had become of you, said the princess. मतलब उससे अच्छ प्रिंसेस कहती कि तुमसे ज़्यादा इस पृथ्वी में मेरे उसके लिए इस वर्ल्ड में इस धरती पे कोई भी नहीं है। तुम तुम मेरे लिए इस धरती पे क्या बन गए हो ये तुम नहीं जानते। I wondered what on the earth had become of you. तुम्हारे उसके जैसा कोई है ही नहीं उसके लिए धरती पे ऐसा बन गया उसके लिए वो। I thought you had wondered that, said the little little bird. I the fact is that I I very nearly didn't came back tonight at all. My father-in-law was giving the party, and then all wanted to me to stay, but I thought you would be anxious. वो कहता है अरे मैं तो I thought you are wonder that said the little bird. वो कहते हैं मैं तो तुम आ, ऐसा क्या आ, वो कह रहा है कि इफेक्ट तो ये है कि मैं आज आने ही वाला नहीं ए, मतलब मैं अब वापस नहीं आता क्योंकि मेरे फादर इन लॉ ने पार्टी दी है और वो चाहते थे सब चाहते थे कि मैं वहाँ रहूँ लेकिन मुझे लगा कि तुम परेशान हो रही होगी इसलिए मैं वापस आया। Under the circumstance this way this was very unfortunate remark for the little bird to make. September felt her heart to go thump against her chest and she and she made up her mind to take no more risks as she put up her in hand and took. आप देखो वो बर्ड ने तो बता दिया कि वो आना नहीं चाहती थी। अब इसने सितंबर सोची अब तो सितंबर का दिल जो था बहुत भारी हो रहा था और वो सोच रही थी अब मुझे कोई रिस्क नहीं लेना चाहिए। उसने अपने हाथ फिंगर निकाली और उसमें होल्ड द बर्ड उसमें उसने बर्ड को पकड़ा। The bird suspected nothing and and he was so surprised when he carried him over to the cage. अब सर, जो बर्ड थी उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था और इसने ले जाकर बर्ड को पिंजरे के पास लेके गई तो जो जो बर्ड थी वो बहुत सरप्राइज हो गई। पॉप्ड हिम इन और उसको अंदर डाल दिया and shut the door on him at that for a moment he couldn't think of nothing to say. और उसको क्या किया पिंजरे में बंद कर दिया और उस मोमेंट पे वो कुछ बोल नहीं पाई। But in a moment or two two he hopped up and ivory perch and said what it वो वहाँ पे उसमें लटकने वाला रहता है ना, उसमें उसके ऊपर लटके पैरट बोल जो चिड़िया थी वो कहती है कि ये क्या मजाक है, क्या जोक है ये। There is no joke, ये कहती है कोई मजाक नहीं है, said the September, but some many some of the mamma's cats were providing prowling about tonight and I think you are much safer in there. और वो कहती है कि अभी कुछ मम्मा का जो मम्मास के जो कैट्स हैं वो यहाँ पे घूम रहे हैं और खुले में, और हो सकता है वो तुम्हें हार्म कर दे, इसलिए तुम इसके अंदर में ज़्यादा सेफ हो। Well just for this once I don't mind said the little. अरे इसके लिए तुमने मुझे अंदर किया तो मैं माइंड नहीं करता, बोलता है ना। So long so long as you let me out in the morning. अच्छा तो तुम मुझे मॉर्निंग में बाहर निकाल दोगी। He ate a very good supper and then began to sing, but in the morning, in the middle of, of his song he stopped. अब वो क्या हुआ, उसने बहुत अच्छा से खाना खाया और गाना गाने लगी चिड़िया, लेकिन गाना गाते गाते मिडिल में ही वो चुप हो गई। I don't know what is the matter with me, he said, but I don't feel like a singing tonight. वो कहते, चिड़िया कहती है कि मुझे पता नहीं मुझे क्या अच्छा नहीं लग रहा है, बीच में ही अच्छा नहीं लग रहा है और मैं अब मुझे गाना गाना अच्छा नहीं लग रहा है, मैं गाना नहीं गा पा रही हूँ, कहती चिड़िया। Very well said the September, go to sleep instead. तो बोलती ठीक है जाके सो जाओ। So so he put his head under his wing and in a minute was fast asleep. September went to sleep too, but when the uh, when the dawn broke, she she was awakened by the little bird calling her at the top of his voice. अब क्या हुआ, जैसे ही वो बोली ठीक है जाके सो जाओ फिर, तो उसने क्या किया, पक्षी ने अपना अपने सिर को अपने विंग्स के अंदर डाले और सो गया, और सितंबर भी सो गई। लेकिन जैसे ही सुबह हुई, भोर हुआ, सुबह हुई, तो क्या हुआ, वो पक्षी उसको जोर जोर से कॉलिंग करने लगी, उसको चिल्लाने लगी जोर जोर से, wake up wake up, he said, open the door of this cage and let me out. ये पिंजरे का दरवाजा खोलो और मुझे बाहर जाने दो। I want to have a good fly while the dew is still on the ground. और मुझे बाहर जाने दो जब तक, क्योंकि उसकी बूंदें अभी जमीन पर ही हैं। You are much better off where you are, said September. September से कहती है कि तुम जहाँ हो वहीं तुम अच्छे हो। Let me out, let me out, said the little bird, and he tried to slip through the bar of the cage, but of course could not, and he, he bit against, uh, bit against the door, but of course he couldn't open it. अब क्या हुआ, वो पक्षी कहते नहीं, मुझे बाहर जाने दो, बाहर जाने दो मुझे। और उसने बाहर जाने की भी कोशिश की, पिंजरे में उस निकलने की कोशिश की बहुत, बट वो ऐसा कर नहीं पाई। Then the eight princess came in and looked at him और अब क्या हुआ, वो आठ राजकुमारियाँ आई और उसको देखा। They told September she was very wise to take their advice वो बहुत समझदार है जो उसने उनकी बात मान ली, ऐसा कह रहे हैं वो उसकी बहनें। This they said he would soon get used to the cage and in a few days would quite forget he had ever been free. हाँ उसकी बहन कहती है कि ये कुछ दिन इसको लगेगा, इसको केज की आदत हो जाएगी और ये कुछ दिनों में भूल भी जाएगा कि ये कभी फ्री भी घूमता था इधर उधर ना free he had free. The little bird said nothing at all while they were there. जब लिटिल बर्ड कुछ भी नहीं बोला जब तक वो लोग वहाँ थी। But as soon as they were gone he began to cry again. अब जैसे ही वो वहाँ से चले गए तो लिटिल बर्ड रोने लगी। Let me out, let me out. Don't be such an old silly, said September. ऐसे मत करो, उसको बोल रही है ना। I have put you in the cage because I am fond of you. मैंने तुमको केज में इसलिए डाला है क्योंकि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ। I knew what good for you much better than you yourself. मैं जानती हूँ तुम्हारे लिए क्या अच्छा है, तुमसे अच्छा है ना। तुम अपने बारे में इतना नहीं अच्छे समझते जितना मैं तुम्हारे बारे में अच्छा समझती हूँ, कह रही है, और मैं तुम्हारे लिए ज़्यादा अच्छा सोच सकती हूँ। Sing me a little song and I will give you a piece of sugar. कहती मेरे लिए गाना गाओ और मैं तुम्हें शुगर दूंगी। But the little bird stood in the corner of this cage, looking out at the blue sky and never sang a note. अब अब जो पक्षी थी, चिड़िया थी, वो पिंजरे में जाके कोने में खड़ी हो गई और आप ब्लू स्काई को देखने लगी और एक भी गाना उसने नहीं गाया। What's the good good of suckling, said September. Why why don't you sing and forget your troubles? वो कहती है इस इसमें नाराज होने की क्या बात है, सितंबर कहती है। Why don't you sing and forget your, तुम गाना गाओ और अपनी तकलीफों को भूल जाओ। How can I sing, answered the bird. I want to see the trees and the lake and the green rice growing in the field. बोलता है मैं कैसे गाना भूल, कैसे गाऊं, मुझे तो देखना है, पेड़ों को देखना है, तालाब को देखना है, ग्रीन राइस जो धान के जो पौधे लगे हैं, मुझे तो खेत देखना है धान का। I will take you every day out, वो कहती है कि मैं तुमको रोज बाहर ले जाया करूंगी। It is not the same thing, said the little bird. बोली एक, ये एक जैसी चीज नहीं है। The rice fields and the lake, the willow trees look quite different when you see them through the bar of cage. वो कहते हैं यदि तुम पिंजरे से खेत को देखोगे और विलो ट्री को, तालाब को यदि तुम पिंजरे के पीछे से देखोगे तो वो तुम्हें अलग ही दिखाई देगा। The bird couldn't sing a song and he wouldn't eat anything. Bird ने गाना भी नहीं गाया, बर्ड ने खाना भी नहीं खाया। The princess was little anxious and at this and अब वो थोड़ी वरीड हो गई थी, वो परेशान होने लगी थी and and asked her sister what they thought about it और उसने अपनी बहनों से पूछा कि वो क्या सोचते हैं इनके, इसके बारे में। You must be firm उन्होंने कहा, तुमको अड़ी रहना है they said but if you won't if he won't eat he will die she answered और लेकिन जब वो नहीं, वो उसने ऐसा दिया कि तो उसकी बहनें बोल रही, तुम अड़ी रहो इस बात पे कि उसको ये उसमें डालना ही है केज पे। तो वो कहती है, यदि वो खाना नहीं खाएगा तो वो तो मर जाएगा। That could be very ungrateful to him they said he must he must know know that you are only thinking of his own good. उसको ये समझना होगा कि तुम उसी के भलाई के लिए सोच रही हो। If he obstinate and dies it will serve him right and you will be very rid of him. अब बोलते हैं कि देखो यदि वो अपनी ऑब्स्टिनेट मीन्स आप जिद बोल सकते हो ना, ये तो उसकी जिद के कारण ही वो ऐसा हो पाएगा ना। If he obstinate यदि जिद करेगा तो वो ज़रूर मरेगा। Dies it serve will him right and you will be get rid of और तुमको उससे मुक्ति मिल जाएगी। September didn't see how that was going to be to her very much good. September didn't see how that was going to be to do her very much good. अब उसको क्या, अब उसको कुछ समझ ही में नहीं आ रहा था क्या गलत है सही, किसको आ, किसको गलत नहीं समझ में आ रहा था। मिस Princess September को समझ ही में नहीं आ रहा था कि क्या गलत है क्या सही है। बट they were, और वो वो लोग क्या थी, आठ थी और ये सिंगल अकेली थी और वो उनसे बड़ी बहनें थी उसकी, तो इसलिए वो चुप रही, कुछ नहीं बोला उसने। Perhaps he will have got used to his cage by tomorrow, she said. और उसने कहा हो सकता है कि ये इसको केज की आदत, कल तक इसे केज की आदत हो जाएगी। And next day when she awoke she cried out good morning in a cheerful voice. और बहुत खुशी से वो दूसरे दिन सुबह उठ के गुड मॉर्निंग बोलने गई। She got no answer, उसको कोई जवाब नहीं मिला। She jumped out of the bed and ran to the cage. वो दौड़ कर बिस्तर से उतरी और केज की तरफ बढ़ी। She gave a startled cry for the little bird से, और वो जोर जोर से रोने लगी। किसके लिए? बर्ड के लिए।
वो रोने लगी। At the bottom at the bottom of his side with his eye closed and he looked as if he he were dead. और वो पिंजरे से, पिंजरे में कोने में पड़ी हुई थी चिड़िया और ऐसा देख के लग रहा था जैसे वो मर गई है। She opened the door and, uh, and putting her hand in the lift lift him out. उसने क्या किया, जल्दी से डोर को खोला और उसे बाहर निकाल के ले गई। She she have a sob of relief for she felt that she that his little heart was beating still. अभी तक वो उसका जो हार्ट, वो क्राई मतलब अचानक से जिसे रोते हैं ना, रो रो के, टू क्राई वाइल टॉकिंग, जब हाँ बोलते बोलते रोना शुरू करते हैं। वो अभी खुश थी कि आ, रो रही थी, बोल रही थी और उसको दे, उसको देखा कि उसकी धड़कनें चल रही हैं तो वो थोड़ी खुश हुई। Wake up wake up little bird, she said. उसने बर्ड को बोला उठो उठो। She began to cry and her tears fell on the little bird. अब वो खूब जोर से रोने लगी और उसके आँसू लिटिल बर्ड पर गिरे। He opened his eyes and saw that the bars of the cage were no longer around him. जैसे ही चिड़िया उठती है उसको दिखा कि कोई पिंजरा उसके आँखों के सामने नहीं है, उसके पास नहीं है। I cannot sing unless I am free and if I cannot sing I die, he said. वो कहता है, चिड़िया कहती है उससे कि मैं यदि मैं फ्री नहीं रहूँगा तो मैं गा नहीं पाऊँगा और मैं मर जाऊँगा, यदि मैं गाऊँगा नहीं तो मैं मर जाऊँगा। The princess gave a great sob. अब प्रिंसेस अभी भी बहुत जोर जोर से बोलकर रो रही थी। Then take your freedom, उस बोलते बोलते रो रही है कि टेक योर फ्रीडम, अपनी आज़ादी ले लो। She said I shut you in a golden cage because I loved you and I wanted to have you my to all to myself. मतलब मैं तुमको प्यार करती थी इसीलिए मैंने तुम्हें अपने पास रखा था और मैं चाहती थी कि तुम मेरे ही पास रहो। But I never knew it would kill you, पर मैं ये नहीं जानती थी कि तुम इससे मर जाओगे। I love you enough to let you be happy in your own way. और मैं खुश, मैं मैं तुमसे तुमसे प्यार करती हूँ और तुम जिसमें खुश हो मैं उसी में खुश हूँ। She threw open uh, open the window and gently placed the little bird on the sill. He shook himself a little और उसको उसको प्यार से इसको वहाँ पर विंडो के पास लेकर गई, इसको प्यार किया। Come and go as you will, little bird, she said, I will never put you in a cage anymore. बोली तुमको जब आना है जब जाना है तब तुम आओ जाओ, मैं तुमको केज में नहीं डालूँगी। I I will come because I love you little princess, said the bird. Bird कहता है आई मैं वापस जरूर आऊँगा क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। And I will sing you the loveliest song I know. मैं तुम्हारे लिए सबसे अच्छा गाना भी गाऊँगा। I shall go far away but I, देखो वो छोड़ दिया उसने।
But I shall always come back and I shall never forget you. और मैं लेकिन मैं दूर चला जाऊँगा, लेकिन मैं फिर भी आऊँगा और मैं तुम्हें कभी भूल नहीं पाऊँगा। He gave himself another shake. Good gracious me, me how stiff I am, he explained. उसको बहुत बुरा लग रहा था कि मैं कैसे ऐसा कर सकती हूँ, है ना। और उसने अब अब ही गेव हिम शेक, और वो जो चिड़िया थी उसने अपने आप की बॉडी को शेक किया, उसने पंख पंख को क्या किया, फड़फड़ाया, है ना। गुड ग्रेशियस मी, और वो बहुत खुश हो गया, है ना। Then he open his wings and flew right away into the blue, और वो अपने पंखों को फैलाया और उड़ गया आसमान में। But the little princess burst into अब लिटिल प्रिंसेस रोने लगी। For it is very difficult to put happiness of someone you love before your own. और ये बहुत मुश्किल है कि मतलब देखो, but the little princess, for it it is very difficult to put the bird, difficult to put the happiness of someone you love, और उसकी जिसको तुम प्यार करते हो, जिसको तुम चाहते हो, उसकी खुशी सबसे पहले मायने रहती है, और अपनी खुशी से पहले हम उसकी खुशी देखते हैं। Bird far outside she felt, and with her little bird far outside she felt all of a sudden very lonely. और बर्ड चली गई तो उसको अचानक से बहुत सूनापन लगने लगा, अकेलापन लगने लगा। When her little bird would never return, but he did at last, and he sat on the September. फिर से लेकिन उसकी बर्ड वापस आई और उसके कंधे पर बैठकर एट आउट हर हैंड, उसके हाथ से खाना खाया, and sang her beautiful song, और गाना गाया उसके लिए। एंड हैड लर्न वाइल, और कहाँ कहाँ सीखा था उसने, जब वो उड़ने गई थी बाहर उड़ के उसने सीखा था गाना, वो गाना उसने गाया उसके लिए। September kept her window open and night so that the little bird might come into her room whenever he felt inclined. जब भी एक चिड़िया आना चाहे तो Princess September क्या करती थी, अपनी रात दिन रात अपनी खिड़की खोल कर रखती थी ताकि वो बर्ड आ सके। And this was very good for her, so he grew extremely beautiful. और वो जो बड़ी प्रिंसेस थी वो बड़ी हुई तो बहुत ही खूबसूरत प्रिंसेस बनी, है ना। And when he when she was not enough she married the king of Cambodia and was carried on with the white elephant all the way to the city. और जब वो बड़ी हुई तो उसकी शादी एक राजा से हुई, कंबोडिया के राजा से हो गई, और उसको वाइट एलिफेंट में बैठा के लेके जाया गया शहर में जहाँ राजा रहते थे।
But her sister never slept with her और लेकिन जो उसकी बहनें थी वो कभी भी खिड़की खोलकर नहीं सोई। और वो लोग बहुत ही गंदी सी जब बड़ी हुई तो बहुत अगली सी दिखने लगी और किसी बात पे एग्री नहीं करती थी वो। And when the time came to marry marry them off they were given away to the king's counsellor जब उनकी शादी का टाइम आया तो उनकी शादी किससे हुई? राजा के जो काउंसलर्स थे, उनसे उसकी शादी हुई with a pound of tea pound of tea से और और समिस कैट के बदले में उनकी शादी हुई। तो ये थी कहानी।